Hello everyone, welcome back on my channel English speaking course Nutan. तो आज हम लोग अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे learning के बारे में, learning जिसे हिंदी में अधिगम कहते हैं, ठीक है। अब इसका जो पीडीएफ है अगर आपको चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और मैं आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग देख रहे हैं learning के बारे में, यानी learning होता क्या है, अधिगम क्या होता है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि आपको बीएड रिलेटेड वीडियो मिलते रहे, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग देख लेते हैं कि learning यानी अधिगम क्या होता है। तो आज हम लोग अपनी इस वीडियो में जानेंगे कि learning के डेफिनेशंस क्या होते हैं, साथ ही हम learning के characteristics या नेचर जानेंगे और learning के टाइप्स भी आज हम लोग अपनी इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज हम लोग देख लेते हैं learning क्या होता है। learning क्या होता है? कोई चीज़ सीखना, ठीक है, कोई कौशल सीखना या तो कोई ज्ञान लेना, उसे ही हम लोग learning कहते हैं। जो बच्चा होता है वो जो जन्म लेता है तब से वो बहुत सारी चीज़ें सीखता है और ये सीखने वाली प्रक्रिया उसके मतलब जब तक वो जीता है इस दुनिया में तब तक वो सीखता रहता है। जैसे जो बच्चा होता है छोटा होता है तो वो धीरे धीरे क्या करता है, बैठना सीखता है, चलना सीखता है, ठीक है। तो उस तरीके से आगे जब वो और आगे बढ़ उस मतलब बढ़ता है, बड़ा होता है, तो वो और भी अपने लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है वो सीखता रहता है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब होता है कि जो learning होती है, जो अब अधिगम होता है, वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। ऐसा नहीं होता है कि learning किसी समय पे जाके रुक जाए, क्योंकि जो बच्चा होता है वो जब जन्म लेता है उसके बाद से वो जब तक इस दुनिया में जीता है वो कुछ ना कुछ चीज़ें सीखता रहता है, चाहे वो छोटी ही चीज़ें क्यों ना हो, ठीक है, वो सीखता है, ठीक है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, learning कहते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, learning is a process of acquiring understanding, knowledge, skills and attitude, यानी किसी भी तरीके की स्किल्स यानी कौशल सीखना या ज्ञान प्राप्त करने को ही learning कहते हैं। Learning starts from birth of child till death.
जो एक बच्चा होता है जब वो जन्म लेता है वो तब से ही उसके learning की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, ठीक है। और कब तक चलती है? जब तक वो मतलब उसके जीवनोपरांत चलती है, जब तक वो इस दुनिया में रहता है तब तक वो कोई ना कोई चीज़ें सीखता रहता है। When a child born he learn and he keep learning until last time. That means learning is life long process. Learning क्या होती है? लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होती है, ठीक है। It never ends. इसका खा जो, जो मतलब जब तक व्यक्ति जीता है तब तक वो कुछ ना कुछ सीखता रहता है। सम learning is immediate, मतलब कोई learning क्या होती है जल्द से जो है व्यक्ति सीख लेता है। जैसे कि एक जो बच्चा है अगर वो किसी गर्म चीज़ को अगर वो हाथ लगा देता है, ठीक है, तो उसको क्या होता है उस समय उसका अगर हाथ जल जाता है तो वो दूसरे बार उस सेम चीज़ को वो हाथ नहीं लगाएगा, क्योंकि उसको एक बार में पता चल गया कि अब जो है इस वस्तु को हाथ नहीं लगाना है। तो इस तरीके की जो learning होती है वो इमीडिएट होती है, यानी वो जल्दी सीख लेते हैं। बट कोई कोई learning ऐसी होती है जिस, जिसे सीखने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है। जैसे कि हमने थियरी में पढ़ा है कि व्यक्ति क्या करता है, गलतियाँ कर कर के सीखता है, ठीक है। तो ऐसे में एक्सपीरियंस लेके भी जो learning होती है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे इस तरीके की learning को क्या कहते हैं, और मतलब इस तरीके की जो learning होती है व्यक्ति को एक्सपीरियंस के साथ होता है। आगे देखते हैं, this is called immediate learning but some learning takes time and can be achieved after repeated experience, यानी रिपीटेड लगातार होने वाले एक्सपीरियंस से भी कई सारी learning होती है। यहाँ पे आप इसका हिंदी में देख लीजिए, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं डेफिनेशन। इसका डेफिनेशन क्या होता है according to Crow and Crow. तो इसका डेफिनेशन भी हम लोग देखेंगे। Learning is the process of acquisition of knowledge, habits and attitudes. तो क्रो एंड क्रो का क्या मानना था कि जो learning होती है, learning यानी जो अधिगम है उसका तात्पर्य क्या होता है, ज्ञान हासिल करना या कौशल हासिल करना। किसी भी तरीके की ज्ञान को हासिल करने को ही क्या कहते हैं, learning कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए, according to Gales learning is behavioural modification which occurs as a result of experience and training. तो गेल्स का क्या मानना था कि जो learning है उससे क्या होता है, बिहेवियर में मॉडिफिकेशन आता है, बिहेवियर में बदलाव आता है, ठीक है, जो कि एक्सपीरियंस यानी जो किसी प्रकार के अनुभव या ट्रेनिंग के कारण होता है। क्या होता है देखिए, कि जब एक व्यक्ति को किसी चीज़ की अगर उसकी नॉलेज हो जाती है, अगर वो learning ले, सीख लेता है, ठीक है, तो उसके बाद उसके बिहेवियर में क्या होगा, मॉडिफिकेशन। अगर उसको चीज़ें समझ में आ जाती है, अगर उसको उस पर्टिकुलर चीज़ का ज्ञान प्राप्त हो जाता है, तो क्या होता है, वो उसमें क्या होता है, मतलब उससे एक्सपीरियंस हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने इसका डेफिनेशन देख लिया, आप इसके आप और भी तीन चार डेफिनेशन इसमें ऐड कर सकते हैं। आगे देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं learning के। फर्स्ट है learning इन्वॉल्व्स चेंजेस। तो जो learning होती है उसमें वो परिवर पर, वो परिवर्तनशील है, यानी उसमें परिवर्तन होते रहते हैं। Learning is life long process. तो जो learning होती है वो ज़िंदगी भर चलती है। एक छोटा बच्चे बच्चा जो है वो सीखता है और जब तक वो आ, मतलब इस दुनिया में जीता है तब तक वो कुछ ना कुछ learning सीखते रहता है, ठीक है। तो अब थर्ड देखते हैं। थर्ड है learning is change in behaviour, यानी कि अगर व्यक्ति को किसी चीज़ की नॉलेज हो जाती है, learning होती है, तो उसके बाद उसके बिहेवियर बिहेवियर में भी चेंज आते हैं, क्योंकि इस बार उसे एक्सपीरियंस हो जाता है, ठीक है। अब देखिए fourth number, it occurs due to activity and environment, ठीक है। तो एनवायरनमेंट का भी इसमें बहुत ज़्यादा जो है प्रभाव पड़ता है। फिफ्थ है learning is transferable. जो हम नॉलेज लेते हैं, जो हम learning लेते हैं, सीखते हैं, हम उसे दूसरों को भी सिखा सकते हैं, यानी ये ट्रांसफरेबल होती है। आगे देखिए learning is purposive and goal directed, यानी जो learning होती है बेसिकली वो गोल डायरेक्टेड होती है। अगर हमें कोई चीज़, हमारे माइंड में कोई गोल है, हम उसके लिए, उस स्पेसिफिक चीज़ के लिए हम लोग कोई learning यानी कोई एक्सपीरियंस या तो कोई चीज़ें, ठीक है, कौशल, वो हम सीखते हैं। सेवन देखिए learning helps in proper growth and development. तो जो learning होती है ये वृद्धि और विकास में भी बहुत सहायक होती है। एट देखिए learning helps in proper adjustment. अगर learning है, किसी चीज़ की नॉलेज है, तो उसके कारण जो व्यक्ति है अच्छे तरीके से एडजस्टमेंट कर सकता है, ठीक है, सराउंडिंग में अपने। आगे देखिए नाइन्थ नंबर है learning is creative. तो जो learning है ये क्या होती है, रचनात्मक होती है, यानी क्रिएटिव होती है। लास्ट है learning is an active process. तो learning जो है एक्टिव प्रोसेस है, ठीक है। जैसे कि हमने पढ़ा कि जो learning होती है, जो बच्चा होता है वो बचपन से लेकर अपनी लाइफ मतलब अपनी पूरी लाइफ तक वो कुछ ना कुछ सीखता रहता है, ठीक है। तो ये हमने देखा यहाँ पे देखिए, तो ये हमने देखा कैरेक्टरिस्टिक्स या जो नेचर होता है learning का। अब हम लोग देख लेते हैं इसके बाद कि टाइप्स कितने होते हैं learning के। learning के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, बट यहाँ पे आज हम लोग फोर टाइप्स पढ़ेंगे learning के। फर्स्ट है motor learning. Motor learning क्या होता है, जिसमें कि हम फिजिकल मूवमेंट जो होते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो ह्यूमंस है या तो कोई भी एनिमल्स भी है, अगर वो सीखता है, जैसे कि चलना, ठीक है, दौड़ना, कोई भी तरीके के फिजिकल मूवमेंट इसमें इंक्लूड होते हैं। चलना सीखना, ठीक है, या तो जैसे दौड़ना सीखना, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें जो आती हैं ये motor learning में आते हैं। सेकंड देखिए verbal learning. तो वह learning जो कि वर्बल होता है, जिसमें कि हम अब कम्युनिकेशन यूज़ करते हैं, जैसे कि लैंग्वेजेस हो गया, सिंबल्स हो गया, वर्ड्स हो गया, ये सभी learning की जाती है। इस तरीके के learning को क्या कहते हैं, verbal learning. थर्ड देखिए concept learning, higher order mental process like thinking and reasoning, यानी कोई चीज़ सोचना, थिंकिंग करना, रीजनिंग करना, किसी कोई जैसे कि कोई जैसे कि कोई एक मैटर पे रीजनिंग करना, ठीक है, इस तरीके की जो जो होते हैं learning वो किसमें आता है, कॉन्सेप्ट learning में। फोर्थ होता है प्रॉब्लम सॉल्व सॉल्विंग learning, ठीक है, it requires cognitive ability such as thinking, reasoning, observation etcetera. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग में क्या होते हैं, कोई भी प्रॉब्लम जो होता है उससे रिलेटेड जो होता है कोई भी सॉल्यूशन या तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो learning होती है, ठीक है, जिसमें कि थिंकिंग और रीजनिंग और ऑब्जर्वेशन यूज़ होता है, इस तरीके की learning को क्या कहते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग learning, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी दिक्कत को सॉल्व करने की जो learning होती है, ठीक है, जो नॉलेज होती है, वो किस में आता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग learning में, ठीक है। तो ये हाँ था हमारा आज का वीडियो जहाँ पे हमने learning के बारे में पढ़ा, learning यानी अधिगम के बारे में पढ़ा। इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मेरा जो है व्हाट्सएप ग्रुप, आप मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है। नंबर मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेंड कर दूंगी, ठीक है। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, मेरी इस वीडियो को और मेरे सभी वीडियोस को आप लोग शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Till then bye bye and take care.